नमस्कार मैं गुद्तिस्रफ़ण फंडे डेजीपी ब्यार ये वीडियो इसलिए बना रहा हूं को बहुत लोहं को कंफ्यूजन है कि तीसरे पर sheriff को कोई खूट है कोई छूट नहीं है कोई चूट नहीं कोई छूट नहीं है तीसरे चलनगा lockdown की वैसी है जैसे पहले चलनगा lockdown था आम आगमी के लिए कोई छूट नहीं है कि वाद और इंज्रोन में कुछ construction activity कुछ सरकारी काम काज के लिए लाउ किया गया है विशेश परिस्थिती में कुछ दुकाने के का संबंधी जेला परसाशन नहीं रेशना लेशा कुछ भी नहीं कुले गी स्कूर्रण कौन सीन शूट सब बंद रहेंगे पहले ही कि तरह इसलिए इस बात् Military समझना है तइखक मोटसाइक्ल पर पास लेकर के जिख एक आदमी चल सकते हैं दो आदमी नहीं और पास लेकर के गाड़ी उने भी बहुत ज़रुमली काम से कहीं जाना हो तो डाइबर कहला उश्रत से दो आदमें बैटेंगे partner ळीच से ज्लेट से दूसरे एक जिले से दूसरे जिले में तो आप जाही नहीं सकते बिना पास के बहुत जरूरी होने पर मेडिकल गाहों पर आपको पास इसू होगा लेको उसमें भी ख्याल रहे डैवर के लाव से दोड़ा आदमी चूट किसको है सभी प्रकार के मालवाख महान चलेंगे समगरी ढूने वाले बाहन चलेंगे और रक्षा सरक्षा संबंधी आपात का लिंग से वाएं चालू रहेंगी और आवश्यक से वाएं चालू रहेंगी जैसे पहले चालू थी मदू भारी शंख्या में आ रहे हैं हमारे भाई बाहर से बहुत परिसानी से आ रहे हैं बहु कि अच्छी वरुस्ता है सम्मान के साथ उनको उनके ब्लॉक में ले जाए जाएगा वहां करंटाइन सेंटर बना है वहां और रहेंगे खाएंगे पिएंगे और जितनी समय तक का समय बिताना है उतना पिता करके शुरच्छित अपने घरों को जाएंगे इसमें पूरी प्रस लेकि हम आपको बचाने के लिए विहार को बचाने के लिए इस देश को बचाने के लिए हम आप पर ये जागति कर रहे हैं हमें माफ कर देंगे लेकि हमारा सहयोग करेंगे बेटे बेटियां अच्छा प्रशत्रा हैं देश के कोने कोने से आ रहे हैं वो भारत के भविश् भांसाने उन्हें दो बहुत ही मर्यादा का भहाती हम सब्स्राइब करना और पुलिस पर हमले भी कहीं लिखकर जाते हैं पुलिस पर पशासबस और मेडिकल के करशारीओं पर कोई भी अगर हमला करता है जगन्र अपराद है उनके सब सक्त कानूनी आखर उनको सक्तरी शामी हो और इसी तरह से सोचल मीडिया पर गलत पोस्ट करने वाले संफदाई दंगा या फसाद की स्थिती पैदा करने वाले नफ्रत दर्ज होगा आपका चास्टिट करेंगे श्पीडिकायल कराएंगे सामपडाइक सद्वाओ को किसी भी रहालत में बिहार में बगड़ने नहीं दिया जाएगा या बीरों की धर्ति है सांती की धर्ति है ये पीरों मौल्बियों और साधू संतों रिश्यमूनियों को धर्ति ह इस धर्ती की गर्मा को बनाये रिखने में हमारे सहयोग करें और बिहार की जनता को मैं प्रणाम करता हूं कि आपके सहयोग से यह लॉकडाउन सफल हुआ है आपके सहयोग से ही अभी तक बिहार बचा है बचाएं आगे वाला समय और खत्रे का है बहुत खत्रा खामने है अग अगले 15-20 दिन तक बिहार को बचा लेंगे तो हम सब बच जाएंगे बिहार बच जाएगा यह देश बच जाएगा आप से मुखना